दिवानिवार एस्सेशन के ओर से बरिष्ट दिवार एस्सेशन के अध्याद स्वारव्यादव और सचीव संतोषकुमारी आदव समेथ सभी सदस्यों ने एक राय होकर दिवानिवार एस्सेशन सिविल कोड में केंद्रे कच में बैठक करते हुए कारकार्णी में बैठक में बरिष्ट दिवक्ता सम्मान निधी योजना को पारित करने पर मोहर लगाई है इस योजना की तहए 65 साल पूरे कर चुके बरिष्ट अदिवक्ताओं को सम्मान नीदी के रूप में 2100 रुपए प्रतिमाद देना सुनिशित किया गया है बरिष्ट अदिवक्ताओं के सम्मान में लागू की गई इस योजना को लेकर पूरी कारकारणी ने हिकमत होकर योजना में महर लगाने का काम क्या है पूरी योजना के बारे में जानकारी देते हुए दिवानी बार असोशियेशन के सचेव संतोस कुमार यादम ने क्या कुछ पताया है यह हम आपको सुनवाएंगे लेकिन उससे पहले बता दे कि नवंबर माह से ही योजना की रासी का वित्रड़ सुरू किया जाएगा नवंबर माह में सम्मान रासी के 2100 रुपए प्रतीक अद्वक्ता के खाते में टांसफर किये जाएंगे जो ही सोजना में लावारती होंगे इसका मन नहीं लगता घर पे आ गई पाई इंपरत्रा बनिया विए मांदो कुछ कम है वह यहां आते हैं और उन बरिष्ट अद्वक्ताओं ने पूरा जीवन अपना हैं मैंटरी बारैसोसीशन की लिए नहीं अच्छावर कर दिया आते हैं यहां एक परिवार है हिमारा ऐसे समय में उननेLEYमें मैंटरी बारैसोसीशन की पताधिकारियों का ये कर्टब है, उन्हें सम्मान, बरिष्ट अधवक्ता सम्मान ने थी जिसे मैंने नाम किया है 21 रुप्या प्रति महां देनका मैंने कारकानी से ये प्रिस्ताव लाया था उसमें प्रिस्ताव को पास हुआ, फिर मैं जन्रल बॉडी में लाया बहां एक मत से इस प्रिस्ताव को पास किया गया, इसे महा नवंबर से ही मैं पहली, जिसे उपनिक की रूप में कहते हैं, पहली, इस नवंबर पहली जो मैं किस की दूँगा, बरिष्ट अधवक्ता सम्मान ने थी, ये बरिष्ट अधवक्ताओं के सम्मान की रूप में बकालत सुरू करते हैं, जिनकी नई बकालत है, दो शाल उन्हें में एक एक घजार रुपे दे रहा हूं, जिनका लाव जुने प्राप्ट कर रहे हैं, यह दोना लगवाद एक बर्श हो गया को, और सुचार रुपे,